गुड इवनिंग, सत श्री अकाल, आदाब। jpsc हेतु jpsc का पीटी का एग्ज़ाम का डेट मई महीना में होने वाला है और jpsc से संबंधित, झारखंड से संबंधित अन्य एग्ज़ाम की तैयारी करने हेतु और अगर झारखंड के बारे में आपको इंटरेस्ट है कि कुछ जानकारी हो तो उसके लिए Fundamentals of Geography के अगले वीडियो में आज हम लोग देखेंगे कि lakes of jharkhand कौन-कौन से लेक्स है। जैसा कि मैप में आपको दिख रहा होगा, जैसे देखिए Udhwa Lake है और इधर ईस्ट सिंहभूम जमशेदपुर में हुडको, डिमना, जुबली, बेल्डी, बुरुडी, धनबाद में देखिए तोपचांची है, एक छोटा सा झील आपको बेकार बांध में भी, फिर Ranchi Lake है, Hazaribag Lake है, Bichkiliya Lake है और Chandmari Lake. इतने सारे लेकों के बारे में जानकारी रख, देखेंगे हम लोग और साथ में ये जानेंगे कि Ranchi Lake किसने किस लिए बनवाया था, Binda Mela किस झील के किनारे आयोजित किया जाता है, Sumant Malgaonkar Park के निकट स्थित झील का नाम क्या है, अगर आपको मछली पकड़ने का शौक है तो कौन सा क्लब आपको ज्वाइन करना चाहिए, आपको अगर जेट स्काइंग करने का शौक है तो किस झील की ओर आप प्रस्थान करेंगे, और सबसे महत्वपूर्ण जो Indian Pitta ‘Navrang’ पक्षी है वो देखने के लिए आप कहाँ जाएंगे। और इसके अलावा जो और भी इंटरेस्टिंग है ये जानेंगे आप कि Mir Qasim और British के मध्य 1763 में कहाँ युद्ध हुआ था और यह किस झील से संबंधित है। इस, इन सारे प्रश्नों का जवाब जानने के लिए देखते रहिए इंडीवर फॉर you. चलिए अब शुरुआत करते हैं झारखंड के झीलों के बारे में। सबसे पहले जो आपके सामने देखिए विवेकानंद की मूर्ति दिख रहा होगा, इसके सामने का अब आपको दिखेगा हाँ, कि Ranchi Lake, Ranchi Lake 1800, Ranchi Lake Ranchi में है, नाम से ही आपको स्पष्ट होगा। Who made it, 1842 में एक British मूल के कर्नल द्वारा, इसका नाम था कर्नल ऑन्सली, ये इन्होंने बनवाया था। अब इन्होंने बनवाया था। अब देखिए इसका purpose क्या था, भूजल स्तर को बनाए रखने के लिए, to maintain ground water level. किसने मदद किया था? प्रिजनर्स, जो कैदी लोग था। देखिए तीनों चीज़ महत्वपूर्ण है। कर्नल ऑन्सली बनवाया, purpose था ग्राउंड वाटर लेवल को मेंटेन करना, मदद किसने किया? प्रिजनर्स। और इसका आजकल नाम क्या है? विवेकानंद सरोवर। ये एक्चुअली में Bada Talab के नाम से ये फेमस है और आजकल ना ये बहुत डेवलप कर गया है। इसमें विवेकानंद की मूर्ति और घूमने का बहुत अच्छा ये जगह बन गया है। आप एक बार इसका लोकेशन का खबर ले सकते हैं। नेक्स्ट देखिए ये इसका लोकेशन कहाँ है, ये बड़ा बाजार, अपर बाजार है, अपर बाजार के निकट है और ये करीब करीब 52 एकड़ में फैला हुआ है और ये समुद्र तल से इसकी औसत ऊंचाई 2140 फीट है।
इसके बारे में खास क्या है कि यह Ranchi Lake जिस जो Bada Talab के नाम से फेमस है, यहाँ पे स्वामी विवेकानंद के खूबसूरत मूर्ति का निर्माण हुआ है। और नेक्स्ट एक रांची का और झील देख रहे हैं, ये JHIRI Lake है। ये छोटा सा झील है रांची में और इस नाम से डंपिंग यार्ड वगैरह भी यहाँ पे स्थित है। नेक्स्ट देखिए जो झील आपको दिख रहा है इसका नाम है Burudi Lake, जिसका ये घाटशिला में है। ये एक्चुअली में घाटशिला शहर कहाँ है? ये स्वर्णरेखा नदी के तट पर ये डालमा पक्की पहाड़ियों के बीच स्थित है। और जो बुरुडी बांध है के इसके रूप में एक कृत्रिम झील बनाई गई है। इंग्लिश में भी दिया हुआ this artificial lake created on Burudi dam. और इसका लोकेशन क्या है? रांची से 136 किलोमीटर है और 9 किलोमीटर देखिए घाटशिला। आप मैप शुरू में हम जो दिखाए थे उसमें आप ध्यान दीजिएगा कि घाटशिला से बिल्कुल 9 किलोमीटर की दूरी पर है। और घाटशिला क्या है? इस सिंहभूम मतलब जमशेदपुर का एक छोटा सा शहर है। नेक्स्ट देखिए जो हम आपसे सवाल पूछे थे कि Binda Mela कहाँ लगता है, तो देखिए ये बड़ा सा Binda Mela हर साल अक्टूबर के महीने में, मतलब हिंदी के आश्विन महीने में इसी नदी के किनारे Binda Mela का आयोजन किया जाता है। और ये मेला पंद्रह दिन तक चलता है। ये संथालों के बीच बहुत महत्वपूर्ण है, संथाल जनजातियों के बीच में। नेक्स्ट जानकारी लीजिए, something more about it. Ghatshila small town है जो स्वर्णरेखा और डालमा पहाड़ियों के बीच स्थित, स्वर्णरेखा नदी के किनारे है और डालमा हिल्स के हिल इसके चारों तरफ है। और जो बिंदा मेल है, बिंदा मे, Binda Mela है, ये संथाल ट्राइब के द्वारा अभी जैसा कि बताए हैं, इसमें Warli painting, dhokra art, cloth, earthen pot और लैंप ज्वेलरी, इन सारे चीज़ का अगर ख़रीदारी करना हो तो आपको एक बार Binda Mela विजिट करना होगा। Binda Mela कहाँ कहाँ लगता है अभी आपने देख लिया होगा। चलिए अब जो नेक्स्ट फोटो आपको दिख रहा है इधर राइट साइड में, ये देखिए ये आपका हुडको है। जैसे हुडको बैंक भी नाम सुने होंगे, हाउसिंग अर्बन डेवलपमेंट। तो ये Hudco Lake है, ये कहाँ है? टेलको कंपनी जमशेदपुर में स्थित है और it is located in Telco colony Jamshedpur. It was created artificially in beautiful surrounding of the Telco colony. इसके बारे में खास क्या है, ये Sumant Malgaonkar Park के ठीक बगल में स्थित है। देखिए मैंने शुरू में सवाल आपसे पूछा था कि Sumant Malgaonkar Park के बीच ठीक बगल में कौन सा झील स्थित है, तो इसका नाम है Hudco Lake. ठीक है, इंग्लिश में देखते हैं, the the picturesque lake lake is situated right next to the famous Sumant Malgaonkar Park and makes an amazing picnic spot. तो ये सारे पिकनिक स्पॉट बनाते हैं, आप जाके एक बार पिकनिक भी मना सकते हैं और विजिट भी कर सकते हैं। ऐसे नया साल में गए होंगे तो आपको ज़रूर पता होगा।
नेक्स्ट देखिए जो झील है अभी इसका नाम है Beldih Lake. ये एक्चुअली में ईस्ट सिंहभूम में ये धतकीडीह एरिया पड़ता है, जो बिष्टुपुर पुलिस स्टेशन में पड़ता है, टाटा में, ये वहीं पे स्थित है Beldih Lake. इसके बारे में खास क्या है, जैसा कि मैंने आपसे पूछा था, पहले ही पूछा था कि अगर आपको मछली पकड़ने का शौक़ है तो कौन सा क्लब ज्वाइन करेंगे। तो जमशेदपुर में एक Jamshedpur Angling Club, एंग, एंगल मतलब होता है जैसे ना बंसी, जो मछली पकड़ने वाला है ऐसे बंसी देखते होंगे कि मछली आके इसमें फंस जाता है। तो एंगलिंग क्लब ज्वाइन करना है आपको, तो एंगलिंग क्लब ज्वाइन आपको करना है तो आपको Beldih Lake के पास जाना होगा, जहाँ पे Jamshedpur Angling Club उन्नीस सौ सैंतालीस से बना हुआ है और वहाँ पे लोग कतला, कैटफिश, रेहू वगैरह वगैरह और कई मछली पकड़ने के लिए वहाँ सिखाया जाता है। You can go there and enjoy how to angle. Next देखिए ये है Dimna Lake, जो आप यहाँ पे फ़ोटो देख रहे हैं ये Dimna Lake का फ़ोटो है, डिमना झील। ये करीब करीब जमशेदपुर से तेरह किलोमीटर की दूरी पर और डालमा पहाड़ी के, अब जान ही रहे हैं जमशेदपुर है तो डालमा पहाड़ी है ही। और ये मीजाडीह पंचायत है बाड़म ब्लॉक में, वहाँ पे स्थित है। और एक्चुअली में इसका निर्माण का मुख्य उद्देश्य था कि ये ड्रिंकिंग वाटर, देखिए जितने सारे झील आप देख रहे हैं झारखंड के, सारे का बेसिक फीचर ये है कि उसका पर्पस ये था कि पीने के पानी का, एक्चुअली में पहाड़ी पठारी एरिया है तो यहाँ पीने के पानी का थोड़ा सा प्रॉब्लम रहता था, रहा करता था। इस वजह से बहुत सारे झीलों का निर्माण हुआ। जैसे रांची में भी आप देखे होंगे कि धुरवा डैम है, इस तरह से गेतलसूद डैम है, इस तरह कांके डैम है, ये सारे वाटर रिजर्वायर टाइप से शहर शहर में पानी की व्यवस्था के लिए इस्तेमाल हुआ था। किसने बनवाया इसको? टाटा स्टील बनवाया था Dimna Lake को। और इसके बारे में ख़ास क्या है कि अगर आपको बोटिंग का, रोइंग का और जेट स्काइंग, अभी पूछा था हमने कि अगर जेट स्काइंग का आपको शौक़ है तो आप किस झील की तरफ आपको प्रस्थान करना है, तो ध्यान रखिएगा आपको डिमना झील ही जाना चाहिए। नेक्स्ट देखिए यह है Jublee Lake, इसको Jayanti Sarowar भी बोला जाता है। इधर फोटो में आप देख रहे हैं ये Jayanti Sarowar का फोटो है। और ये जुबली पार्क के अंदर ही सोनारी जगह है जमशेदपुर में जहाँ पे स्थित है। और इसके बारे में खास क्या है कि लेजर लाइट ऑडिटोरियम और एक यहाँ पे जू है। ध्यान रखिएगा लेजर लाइट ऑडिटोरियम के साथ जू अगर देखना हो तो आपको कहाँ जाना होगा। नेक्स्ट देखिए ये जो आप फोटो देख रहे हैं ना, ये ये चिड़िया का नाम है, रेयर चिड़िया है, मेल Indian Pitta ‘Navrang, ठीक है। तो ये Chandmari Lake आप देख रहे हैं, Chandmari Lake कहाँ पे है? ये वेस्ट सिंहभूम, मतलब आपको चाईबासा आप समझ रहे होंगे, चाईबासा में, चाईबासा जाना होगा वेस्ट सिंहभूम।
है ना, वहाँ पे नरसंडा जगह जहाँ पे चांदमारी झील मिलेगा। और यहीं पे rare Indian bird male Indian Pitta Navrang, यहाँ पे इसका ब्रीडिंग ग्राउंड है। हालांकि वन विभाग भी बहुत कोशिश कर रहा है कि इसके बारे में, इसके ब्रीडिंग ग्राउंड को विकसित किया जाए, है ना। नेक्स्ट देखिए जो आपको दिख रहा है ये ये रहा आपका हजारीबाग झील। तो ये रहा हजारीबाग झील, Hazaribag Lake. इसका लोकेशन क्या है? हजारीबाग शहर के बीचों बीच हजारीबाग का दिल है ये Hazaribag Lake. और इसी के बगल में स्वर्ण जयंती पार्क है और एक कैफेटेरिया भी है। जाइएगा कभी कभी कॉफ़ी पीजिएगा, याद कीजिएगा कि कोई बताया था वहाँ पे, और <laughs> हमें भी याद कीजिएगा। नेक्स्ट देखिए इसके बारे में ख़ास क्या है कि यहाँ पे बोटिंग फैसिलिटी अवेलेबल है। और यहाँ पे सबसे ख़ास बात है कि सनराइज़ और सनसेट यहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। तो चलिए हजारीबाग कभी जाइएगा तो एक बार लेक का सैर करिएगा, फिर कमेंट बॉक्स में डालिएगा कि कैसा लगा, आप बोले थे कुछ वहाँ मिला नहीं। नेक्स्ट देखिए तोपचाची झील आपको दिख रहा है, ये एक गोमो रेलवे स्टेशन है जिसका नाम आजकल बदल के नेताजी सुभाष चंद्र बोस स्टेशन कर दिया गया है। तो सबसे पहले देखते हैं इसका लोकेशन क्या है। ये तोपचाची ब्लॉक पड़ता है धनबाद ज़िले में। ये सिचुएटेड है नेशनल हाईवे नंबर टू, जिसको जीटी रोड बोलते हैं आजकल गोल्डन क्वाड्रिलेटरल में। और ये सैंतीस किलोमीटर है धनबाद से, धनबाद रेलवे स्टेशन से, और बोकारो से इकतालीस किलोमीटर पड़ता है। हम बता दिए हैं, कभी जाइएगा तो आपको गूगल मैप ना देख के इसी के सहारे चले जाइएगा। और पारसनाथ की पहाड़ियों में के दक्षिण भाग में जो खनन बस्तियां थी वहाँ पे जल आपूर्ति के करने के लिए उन्नीस सौ चौबीस में बनाया गया था, ध्यान रखिएगा। और इसका जल ग्रहण क्षेत्र 625 वर्ग किलोमीटर है। और एक्चुअली में इस ये जो Topchachi Lake के बगल में जो गोमो स्टेशन है जिस, जिसका नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस, तो ये वही जगह है जहाँ 18 जनवरी 1941 को अंतिम ये सुभाष चंद्र बोस यहाँ से डिपार्चर किए थे, है ना। उसके बाद छुपे चोरी निकल गए थे और जाके इतना बड़ा क्रांति का जन्म दिए थे। नेक्स्ट देखिए ये जो आपको दिख रहा होगा Bichkiliya Lake. आपको जैसे ही जिस समय हम लोग वाटरफॉल के बारे में चर्चा कर रहे थे तो आप पढ़े होंगे बिच बिचकिलिया फॉल भी है चतरा में, है ना। तो उसी तरह से Bichkiliya Lake है चतरा में ही, ग्यारह किलोमीटर की दूरी पर है और ये भी लीलाजन नदी के बैंक पे स्थित है। और जो सबसे लास्ट में आप देख रहे हैं उधवा झील, इसको उधवा पक्षी विहार, Udhwa Lake बर्ड सेंचुरी, मतलब उसमें पक्षी विहार है क्योंकि लेक है, लेक नहीं रहेगा तो पक्षी विहार कहाँ करेंगे। तो ये 40 किलोमीटर है साहेबगंज से, ध्यान रखिएगा। इसके बारे में खास क्या है याद कीजिए, मैंने सवाल पूछा था कि Mir Qasim और British के मध्य सत्रह सौ तिरसठ में कहाँ युद्ध हुआ था और यह किस झील से संबंधित है। देखिए उधवा नाला, Udhwa Nala, ये ऐसा मत समझिएगा कि कोई नाला था इसमें Mir Qasim और British दोनों गिर गए थे, वैसा नहीं है। ये Battle of Udhwa Nala हुआ था जहाँ पे Mir Qasim बंगाल का राजा और British के बीच में सत्रह सौ तिरसठ में युद्ध हुआ था। एक्चुअली में झील का चर्चा हम इसलिए कर रहे थे आज कि एक पीआईएल किया गया था झारखंड हाई कोर्ट में, एक खुशबू कटारुका नाम की वकील है और उन्होंने झारखंड के झील खास करके Ranchi Lake के बारे में पीआईएल दायर किया था कि उसकी स्थिति बहुत ख़राब है। जितने आज सुने होंगे कि जितने सारे जैसे सेवा सदन, बहुत बड़े-बड़े जितने बिल्डिंग्स हैं, सारे का कचरा उसमें बहता है, जिसके वजह से उसका पानी बिल्कुल गंदा है। झील का संरक्षण जो बेसिक फीचर है झील्स वही नहीं उसमें रहा। That's all. तो चलिए बहुत सारी बातें आगे होते रहेगी। आज lakes of jharkhand में बस इतना ही। और अगर वीडियो पसंद आ ही गया होगा करीब करीब, तो अगर वीडियो पसंद आया तो you may like share and subscribe. Thanks for being with.